Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में जारी रहेगी कृषि कर्ज माफी योजना। Jharkhand सरकार के अगले वित्तीय वर्ष के बजट में बजट आकार बढ़ाने के बजाय चुनिंदा योजनाओं पर सरकार का फोकस होगा। ऐसी योजनाएं जिसका प्रत्यक्ष लाभ अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचे। इस कड़ी में कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग की ऋण माफी योजना को अगले वर्ष भी जारी रखने का निर्णय लिया गया, बावजूद इसके कि कृषि विभाग का बजट नहीं बढ़ाया जाएगा। बजट नहीं बढ़ाने की मूल वजह कृषि बजट की राशि के व्यय की स्थिति है। तैंतीस सौ पचास करोड़ की कृषि बजट की अब तक महज आधी राशि ही खर्च की जा सकी है। अगले दो माह में भी बजट व्यय सत्तर प्रतिशत के भीतर रहने के आसार दिखाई दे रहे हैं। बता दें कि Jharkhand की वर्तमान सरकार ने पहले बजट में 2000 करोड़ रुपए ऋण माफी का प्रावधान किया था। वित्त वर्ष की समाप्ति तक आधी राशि खर्च होने के कारण वर्तमान वित्त वर्ष में 1200 करोड़ रुपए कर्ज माफी योजना के लिए रखे गए। Jharkhand में सीओ और एएसओ के 100 से अधिक पद रिक्त। राज्य भर में अंचल अधिकारियों व सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के 100 से अधिक पद रिक्त हैं, लेकिन अंचल निरीक्षकों को इन पदों पर प्रोन्नति नहीं मिल पा रही। राज्य में प्रोन्नति पर रोक लगाने के आदेश के पहले से ही इनकी प्रोन्नति लटकी हुई है। ऐसे में बड़ी संख्या में अंचल निरीक्षक प्रमोशन की आस में बैठे हैं। वहीं कई अंचल निरीक्षक बिना प्रमोशन के ही रिटायर हो गए हैं। इसके पूर्व अंचल निरीक्षकों को अंचल अधिकारी व सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के पद पर प्रमोशन दिया गया था। इसके बाद से प्रोन्नति नहीं दी जा सकी है। Jharkhand में हर साल होती है 1500 से 1625 लोगों की हत्या। राज्य में हर वर्ष 1500 से 1625 के बीच हत्या की घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है। Jharkhand पुलिस के आंकड़ों की माने तो वर्ष 2017 में 1512, 18 में 1624, 29 में पंद्रह सौ सत्तावन, दो हज़ार बीस में पंद्रह सौ इकतालीस और 2021 में 1541 हत्या की घटनाओं को अंजाम दिया गया। वर्ष 2020 की क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने आंकड़ा जारी किया है। इसमें Jharkhand में सबसे अधिक दो सौ उनहत्तर हत्या व्यक्तिगत दुश्मनी के कारण हुई है। वहीं दहेज के कारण दो सौ चौहत्तर के अलावा संपत्ति जमीन विवाद में एक सौ बावन लोगों की हत्या हुई। वहीं पारिवारिक विवाद में सतहत्तर, प्रेम प्रसंग के मामले में बासठ, पैसे के लेन देन के विवाद में इक्यावन, डायन हत्या में तैंतालीस और अवैध संबंध में छत्तीस लोगों की हत्या हुई है। आंकड़ों पर गौर करें तो नक्सल व अपराध गैंग की ओर से की गई हत्या से ऐसे मामलों की संख्या अधिक है।
Jharkhand में सात लाख लोगों को टीका लगाते ही पूरा हो जाएगा सौ प्रतिशत लक्ष्य। राज्य में पहले डोज का टीकाकरण अब शत प्रतिशत के करीब पहुंच गया है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार राज्य में 18 साल से अधिक उम्र वाले दो करोड़ पंद्रह लाख सात हजार आठ सौ इकतालीस लोगों को टीका देने का लक्ष्य है। इसमें से दो पॉइंट आठ करोड़ को टीका दिया जा चुका है। यह लक्ष्य का संतानवे फीसदी है, यानी अगले एक सप्ताह बाद पहले डोज के लक्ष्य का सौ फीसदी पूरा हो जाएगा। हालांकि इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए 26 जनवरी की समय सीमा तय की गई थी। केंद्रीय विश्वविद्यालय Jharkhand में नियुक्ति पर थर्ड फोर्थ ग्रेड की नौकरी में मिलेगी प्राथमिकता। केंद्रीय विश्वविद्यालय Jharkhand में थर्ड व फोर्थ ग्रेड की नियुक्ति में स्थानीय व विस्थापितों को प्राथमिकता मिलेगी। वहीं विश्वविद्यालय के सभी संकायों में कम से कम पाँच स्थानीय विद्यार्थी का नामांकन भी होगा। इसके अलावा जब तक रैयतों को भूमि का मुआवजा नहीं मिल जाता है तब तक किसी भी तरह का निर्माण कार्य नहीं होगा। उक्त निर्णय रविवार को विश्वविद्यालय के चेरी मनातू स्थित परिसर में भूमि अधिग्रहण में आ रही दिक्कतों व रैयतों को मुआवजा व पुनर्वास को लेकर आयोजित बैठक में लिए गए। लेवी वसूलने आए पीएलएफआई का एरिया कमांडर बादल गोप गिरफ्तार। लेवी वसूलने आए पीएलएफआई के एरिया कमांडर बादल गोप को Ranchi पुलिस ने नरकोपी स्थित जंगल से शनिवार की रात में गिरफ्तार कर लिया है। वहीं उसके कुछ साथी फरार हो गए। एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने गुप्त सूचना पर बेड़ो डीएसपी के नेतृत्व में टीम गठित की थी। टीम में कई लोग सादे लिबाज में भी थे। बादल के छिपने की जगह को पुलिस ने चारों ओर से घेर लिया, जिसके बाद उसने पुलिस के समक्ष सरेंडर कर दिया। उसके पास से हथियार भी मिले हैं। पुलिस के वरीय अधिकारियों ने उसकी गिरफ्तारी की पुष्टि की है। लोहरदगा के जंगल में नक्सलियों के खिलाफ अभियान जारी। लोहरदगा जिले के पेशरार थाना क्षेत्र के अति नक्सल प्रभावित इलाके बुलबुल के जंगलों में लगातार पांचवें दिन भी पुलिस का सर्च ऑपरेशन जारी रहा। ऑपरेशन में अब तक सीआरपीएफ के तीन जवान आईडी बम ब्लास्ट से घायल हुए हैं, जिनका इलाज Ranchi के मेडिकल अस्पताल में चल रहा है। पुलिस के वरीय अधिकारी पेशरार इलाके में पहुंचकर मॉक ड्रिल अभ्यास करा जवानों का मनोबल बढ़ा रहे हैं। अभ्यास में सीआरपीएफ, जगुआर, जिला पुलिस बल के लगभग 450 जवान जंगलों में उग्रवादियों की टोह में जुटे हैं। गुमला में पुलिस कराएगी फुटबॉल मैच। नक्सलियों की बंदूक का जवाब अब फुटबॉल से दिया जाएगा। इसके लिए गुमला पुलिस ने नक्सल को कम करने के लिए योजना बनाई है। नक्सलियों के गढ़ में गुमला पुलिस फुटबॉल मैच कराएगी। इसमें गांव के खिलाड़ी टीम बनाकर भाग लेंगे। गुमला जिला में 18 थाना है, जिसमें 10 थाना शुद्ध रूप से नक्सलियों के गढ़ में स्थित है। इन सभी 18 थानों में गुमला पुलिस द्वारा फुटबॉल मैच कराया जाएगा। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है।
तीसरी लहर का असर कम। कोरोना की तीसरी लहर थमने के कगार पर है। इस लहर में कोरोना संक्रमित गंभीर नहीं हुए, लेकिन इस बीच संक्रमितों की मौत होती रही। तीसरी लहर जनवरी माह से दिखनी शुरू हुई थी। इस बीच जितनी भी मौत दर्ज की गई वो भले ही कोरोना होने के बाद हुआ हो, लेकिन सभी मौत के पीछे पुरानी बीमारी थी जिससे मरीज ग्रसित थे। जनवरी में Ranchi में 20 संक्रमित की मौत हुई है। वहीं फरवरी में अभी तक सिर्फ एक मौत हुई है। एक फरवरी से ही कोरोना संक्रमितों के मिलने की संख्या कम हुई, साथ ही मृत्यु दर भी कम हुई है। रुपेश पांडे हत्या मामला, आज घर पहुंचेगी सरकार। रुपेश पांडे की हत्या के बाद बरही में फैला सांप्रदायिक तनाव अभी बना हुआ है। बरही में धारा 144 लागू है। भारी संख्या में पुलिस के बल तैनात हैं। रुपेश पांडे के घर पर किसी भी बाहरी व्यक्ति के प्रवेश पर पाबंदी लगा दी गई है। इस बीच रुपेश पांडे के परिवार से मिलने सरकार पहुंच रही है। रुपेश हत्याकांड को लेकर एक सप्ताह से सुलग रहे बरही में रविवार को प्रतिमा खंडित कर माहौल बिगाड़ने की कोशिश हुई। इस घटना को लेकर एक बार फिर दो संप्रदायों के लोग आमने सामने आ गए। पुलिस प्रशासन के लोगों ने समझा बुझाकर दोनों पक्षों को शांत कराया। मामले की संवेदनशीलता को देख बरही चौक और उसके आसपास के क्षेत्रों को बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। 16-17 को Jharkhand में बारिश। Jharkhand की राजधानी Ranchi सहित आसपास के कई जिलों में एक बार फिर न्यूनतम तापमान में गिरावट आई है। रविवार को Ranchi का न्यूनतम तापमान 8.2 डिग्री सेल्सियस रहा। वहीं पूरे Jharkhand में सबसे ठंडा 5 डिग्री सेल्सियस गढ़वा का दर्ज किया गया। मौसम विभाग के अनुसार 16 और 17 फरवरी से एक बार फिर Jharkhand में पश्चिमी विक्षोभ का असर पड़ेगा। साथ ही दक्षिण पश्चिम राजस्थान और उससे सटे इलाकों में साइक्लोनिक सर्कुलेशन के प्रभाव होने का भी असर होगा। टीकाकरण के लिए स्कूलों में लगेगा विशेष कैंप। Ranchi जिले के स्कूलों में विशेष कैंप लगाकर 15 वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों को टीका लगाया जाएगा। सरकारी और निजी दोनों स्कूलों में कैंप लगेगा। उपायुक्त छवि रंजन ने सोमवार को जिला शिक्षा पदाधिकारी को यह निर्देश दिया। वह जिला कोविड टास्क फोर्स की समीक्षा बैठक कर रहे थे। बैठक में जिले में कोविड 19 टीकाकरण कार्य के प्रगति की समीक्षा की गई। उन्होंने सभी प्रखंडों में 15 प्लस, 18 प्लस और प्रिकॉशनरी डोज दिए जाने के कार्य की विस्तार से जानकारी ली। Booth wise door to door survey कार्य की भी समीक्षा की गई। Jharkhand राजद के नए प्रदेश अध्यक्ष पर निर्णय जल्द। Jharkhand में राजद की नई कमेटी का पुनर्गठन जल्द होगा। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के Ranchi आने के साथ ही इसकी कवायद शुरू हो गई है। रविवार को Ranchi पहुंचे लालू प्रसाद यादव से प्रदेश के कई नेताओं ने उनसे मुलाकात की। सरकार में राजद कोटि के मंत्री सत्यानंद भोक्ता, निवर्तमान कमेटी के अध्यक्ष अभय सिंह समेत कई नेता लालू यादव से मिले। पार्टी सूत्रों के मुताबिक राजद के नए प्रदेश अध्यक्ष को लेकर मंत्री सत्यानंद भोक्ता, गोड्डा के पूर्व विधायक संजय सिंह यादव के नाम चर्चा में है।
चतरा में माइंस खुलने की उम्मीद जगी। कोल ब्लॉक नीलामी में प्रखंड की वृंदा सिसई कोल माइंस डालमिया कंपनी को आवंटित की गई है, जिससे एक बार फिर वृंदा सिसई कोल माइंस खुलने की उम्मीद जग गई है। वृंदा सिसई कोल माइंस तेरह सौ सतहत्तर हेक्टेयर भूमि पर प्रस्तावित है, जिसमें 860 हेक्टेयर वन भूमि व शेष रेती व गरमजरुआ भूमि शामिल है। उक्त वृंदा माइंस में चौंतीस पॉइंट सात एक मिलियन टन, सिसई में छब्बीस पॉइंट तीन चार मिलियन टन कोयला का भंडारण है। ग्यारह फरवरी को कोल ब्लॉक आवंटन में उक्त कोल ब्लॉक डालमिया सीमेंट ने अपने नाम कर लिया। वृंदा सिसई कोल माइंस अब तक तीन कंपनियों को आवंटित किया गया है, लेकिन अब तक किसी न किसी कारण से इस प्रोजेक्ट पर ग्रहण लगता रहा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.